हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो बच्चों, आज मैं जो क्वेश्चन लेकर के आया हूँ क्लास नाइन्थ की मैथ की एक्सरसाइज 10.2 का क्वेश्चन नंबर टू है। इस video में मैं इस क्वेश्चन को डिस्कस करूंगा। आप बस video को ध्यान से देखिए और अंत तक देखिए ताकि आपको सही से समझ में आए। बहुत बच्चे क्या करते हैं, शुरू में आते हैं, video को देखते हैं और चले जाते हैं, बाद में उनको कुछ समझ में नहीं आता और video को डिसलाइक करके चले जाते हैं। तो आप video को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए ताकि आप सही से लाइक या डिसलाइक कर पाएँ। दोनों में से कोई एक तो ज़रूर कीजिए, है ना, उसे हमें अच्छा लगता है कि हाँ कम से कम आपने कुछ तो बताया। तो चलो फिर शुरू करते हैं। इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया है prove that if chord of a congruent circles subtends equal angles at their centre then the chords are equal. देखो इस क्वेश्चन में हमसे ये बोला है कि देखो ये हमारे पास एक सर्किल है, इसका सेंटर ओ है, दूसरा सर्किल है, इसका सेंटर पी है। ये दोनों सर्किल एक दूसरे के कंग्रेंट हैं। अगर दो सर्किल एक दूसरे के कंग्रेंट होते हैं तो उनकी जो रेडियस होती है वो इक्वल होती है। तो जब ये दोनों कंग्रेंट सर्किल हैं और यहाँ का जो एंगल है सेंटर पे, कौन सा एंगल, ए ओ बी, वो इक्वल है एंगल क्यू पी आर के, यानी कि सेंटर पे बना जो एंगल है वो इक्वल इक्वल है, ये दिया गया है क्वेश्चन में। तो हमें ये प्रूव करना है कि ये जो कॉर्ड ए बी है और क्यू आर है ये इक्वल है। क्या प्रूव करना है, कॉर्ड ए बी इक्वल है कॉर्ड क्यू आर के। यहाँ पर कॉर्ड को इक्वल प्रूव करना है। तो चले फिर शुरू करें। सबसे पहले हम गिवन राइट करेंगे, फिर प्रूव दैट राइट करेंगे और फिर प्रूफ्स राइट करेंगे। सो गिवन, अब हमें क्या दिया गया है, two congruent circle having center O and P and subtends and subtends equal angle at their center, at their center. तो क्या राइट करेंगे यहाँ पर, two congruent circle having centres O and P and subtends equal angle at their centre. तो इसमें क्या है हमारे पास, बेसिकली इनके कहने का मतलब ये है कि जो हमारा एंगल है ए ओ बी वो इक्वल टू है एंगल क्यू पी आर के, ठीक है। इनका ये कहने का मतलब है, ये दिया हुआ है। तो टू प्रूव क्या करना है हमें, टू प्रूफ, तो हमें जो प्रूव करना है वो ये करना है कि कॉर्ड जो ए बी है वो इक्वल टू है कॉर्ड क्यू आर के। ये हमें प्रूव करना है कि कॉर्ड आर इक्वल. तो यहाँ पर हम प्रूव करेंगे, यानी कि जो थर्ड हेडिंग है वो राइट करेंगे, प्रूफ्स।
देखो जो हमें प्रूव करना है वो हमें मिलेगा ट्रायंगल ए ओ बी और क्यू पी आर में। In triangle A O B and triangle Q P R we have, देखो यहाँ पर क्या है, अगर दोनों सर्किल कंग्रेंट हैं तो इसका रेडियस इसके रेडियस के बराबर होगा, इसका रेडियस इसके रेडियस के बराबर होगा और ये सभी रेडियस आपस में बराबर होंगे। Radii of same circles are equal, radii of congruent circles are equal. तो यहाँ पर देखो ये इसके इक्वल हुआ, ये इसके इक्वल हुआ और ये सभी आपस में इक्वल हुए। तो यहाँ पे हम राइट करेंगे O A equal to O B, P Q equal to P R, इसका reason radii of same circle and O A equal to O B equal to P Q equal to P R, इसका रीजन होगा रेडियाई ऑफ कंग्रेंट सर्किल। ठीक है, अब देखो यहाँ पर एक चीज और हमें दिया गया है, वो एंगल दिया गया है, जो सेंटर पे बन रहा है एंगल है वो इक्वल है, क्योंकि क्वेश्चन में हमें दिया गया है। देखो यहाँ पर दिया गया है इक्वल एंगल्स, तो यहाँ पर हो जाएगा angle A O B equal है एंगल क्यू पी आर के, इसका रीजन होगा गिवन। ठीक है, तो जब ये इक्वल है तब क्या होगा, देखो यहाँ पे जो ट्रायंगल है ना ए ओ बी और क्यू पी आर, ये कंग्रेंट हो जाएगा। दस triangle A O B congruent to triangle Q P R by, अब ध्यान से देखना यहाँ पर दो साइड ले रहे हैं और एक एंगल ले रहे हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा S A S by S A S congruence rule. ठीक है, तो इतना आप राइट कर लीजिए या video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। एक बार अगर कोई दो ट्रायंगल कंग्रेंट हो गया तो उसके सारे साइड सारे एंगल कंग्रेंट होंगे। यहाँ पर हमें कॉर्ड की बात करनी है ए बी और क्यू आर की, तो ये भी इक्वल हो जाएँगे बाई सीपीसीटी। तो यहाँ पर देखो अगर दो सर्किल एक दूसरे के कंग्रेंट हो गए तो उनके सारे साइड सारे एंगल एक दूसरे के इक्वल होंगे। तो यहाँ पर तो हमें बात करनी है ए बी की और क्यू आर की, कॉर्ड की, तो ये इक्वल होंगे बाई सीपीसीटी। सो लिखेंगे दस A B equal to Q R by C P C T. C P C T का फुल फॉर्म होता है corresponding part of congruent triangle. तो यही हमें प्रूव करना था, हेंस प्रूव्ड।
ठीक है, तो ये हमारे chords equal होते हैं, प्रूव हो चुका है स्टूडेंट। आप चाहो तो इसे राइट कर लो या video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको इस video में कुछ समझ में आया होगा, कुछ सीखने को मिला होगा। अगर ये video आपको अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा है तो यार video को लाइक किए बगैर मत जाना, शेयर भी कर देना दोस्तों को। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अगर आपकी कोई क्वेरी है, कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में मुझसे जरूर पूछें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।